हेलो दोस्तों, Notify Knowledge में आपका स्वागत है। और फ्रेंड, आज हम लोग बात करने वाले हैं UP Scholarship 2023-24 के बारे में। फ्रेंड, यहाँ पे बहुत सारे छात्रों का जो स्टेटस है अपडेट हो गया है, उनके स्टेटस जो है बदल गए हैं। पहले उनके स्टेटस में सत्यापित नहीं किया गया वाला रीजन शो कर रहा था, बट उसको वहाँ से रिमूव कर दिया गया है और वहाँ पे पूरा का पूरा ब्लैंक आ रहा है। तो मतलब जितने भी छात्र थे कमेंट कर रहे थे कि सर क्या हमारे फॉर्म को जो है सत्यापित कर दिया गया है, तो इस वीडियो में सभी छात्रों को पता चल जाएगा कि आपका फॉर्म जो है सत्यापित किया गया है या फिर नहीं। और इस बार जो है बहुत ज़्यादा छात्रों के फॉर्म को समाज कल्याण विभाग की तरफ से रिजेक्ट किया जाएगा। उसका रीजन क्या रहने वाला है, क्यों फॉर्म को रिजेक्ट किया जाएगा, किन छात्रों के फॉर्म को जो है समाज कल्याण विभाग रिजेक्ट करेगा, और उसके साथ साथ हम ये भी आपको बताएंगे कि अगर आपके फॉर्म को रिजेक्ट होने से बचाना है तो उसके लिए आपको कौन सा तरीका अपनाना होगा, कौन से आपके पास एक ब्रह्मास्त्र है जिस वजह से आपके फॉर्म को रिजेक्ट होने से बचाया जा सकता है। सारी जानकारी वीडियो में मिल जाएगी। जो लोग भी नए होंगे या फिर मेरे चैनल पर पहली बार आए होंगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो फ्रेंड, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मेरे पास एक स्टेटस है। ये जो स्टेटस है ये टू डे पहले यानी कि दो दिन पहले का स्टेटस है। इसमें सबसे बड़ा लोचा क्या था कि यहाँ पे जो है सत्यापित नहीं किया गया वाला रीजन शो कर रहा था और इसको लेके छात्र बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे थे। मैंने इसके लिए एक प्रॉपर वीडियो भी बनाया था जहाँ पे मैंने आपको वहाँ पे क्लियर कर दिया था कि सत्यापित नहीं किया गया की वजह से आपके फॉर्म को रिजेक्ट नहीं किया जाएगा, इसको यहाँ पे सत्यापित कर दिया जाएगा। और फ्रेंड, ऊपर आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे जो रजिस्ट्रेशन नंबर है लास्ट का फोर डिजिट one three four five है और यहाँ पे जो है शिक्षण संस्था स्तर पर भरा गया विवरण में मैक्सिमम मार्क आप लोग देख सकते हैं टेंथ है, ओबीडियंट मार्क है सेवन पॉइंट फोर टू दिया गया है। ये जो सारा विवरण शो कर रहा है ये दो दिन पहले का था, ठीक है ना। अगर मैं आपको करेंट स्टेटस दिखाऊं, प्रेजेंट टाइम का स्टेटस दिखाऊं, तो फ्रेंड ये मेरे प्रेजेंट यानी कि ये मेरा करेंट स्टेटस है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि registration number same to same वही है, वो लास्ट का फोर डिजिट one three four five है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि मैक्सिमम मार्क जो है टेंथ है, टेंथ है और यहाँ पे ओबीडियंट मार्क है सेवन पॉइंट फोर टू है। यहाँ पे एक चीज मिसिंग है, मिसिंग क्या है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे जो पहले मैंने आपको स्टेटस दिखाया वहां पे आ, मतलब पाठ्यक्रम, यहाँ पे अफिलिएटिंग एजेंसी, कोर्स, ये सब सत्यापित नहीं किया गया, यानी कि यहाँ पे जो है सत्यापित नहीं किया गया वाला रीजन शो कर रहा था, बट उसको जो है अब यहाँ से रिमूव कर दिया गया है और पूरा का पूरा यहाँ पे ब्लैंक आ रहा है। तो जिन भी छात्रों में पहले यहाँ पे सत्यापित नहीं किया गया वाला रीजन शो कर रहा था, बट करेंट स्टेटस में वहां से पूरा हटा दिया गया है, पूरा का पूरा ब्लैंक आ रहा है, उन सभी छात्रों के लिए खुशखबरी है, उनके फॉर्म को जो है सत्यापित कर दिया गया है, उनका कोर्स सत्यापित हो गया है, उनका बोर्ड सत्यापित हो गया है।
उनका पाठ्यक्रम सत्यापित हो गया है, छात्र जो है प्रेजेंट टाइम में एडमिशन कराया हुआ, ये सब जो है सत्यापित हो गया है। तो जिनका भी सत्यापित नहीं किया गया था, प्रेजेंट टाइम में ब्लैंक है, तो उन सभी छात्रों का फॉर्म जो है सत्यापित कर दिया गया है। उनके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी की बात है। बट यहाँ पे बहुत सारे छात्र अभी भी ऐसे होंगे जिनके फॉर्म को सत्यापित नहीं किया गया वाला रीजन शो कर रहा था, शो कर रहा होगा, तो उनको लेके उनको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। उनका भी फॉर्म जो है आने वाले एक दिन, दो दिन, चार दिन तक, मतलब वन वीक टू वीक के अंदर अंदर सत्यापित कर दिया जाएगा। सत्यापित नहीं की वजह से किसी भी छात्र के फॉर्म को रिजेक्ट नहीं किया जाएगा। तो फ्रेंड यहाँ पे आप लोग जो है स्टेटस देख सकते हैं, ये जो है अभी ओरिजिनल स्टेटस नहीं है, ये स्टेटस जो है कॉलेज स्तर से भरा गया है। आप, आपका जो मेन यानी कि जो मेन ओरिजिनल स्टेटस है जो समाज कल्याण विभाग जारी करता है वो आपका जनवरी के लास्ट में शो होगा। तो आप लोग जो है अपना प्रॉपर स्टेटस जनवरी के लास्ट में देख पाएंगे। बहुत सारे छात्र ऐसे होंगे जिनको पता नहीं होगा कि हम अपना स्टेटस कैसे देखें, हमारा फॉर्म जो है फॉरवर्ड है या फिर मतलब रिजेक्ट है, रिसीव है, पेंडिंग है, क्या है, कॉलेज वालों ने कितना मार्क भरा है, कितने मार्क दिए हैं, कितना अटेंडेंस दिया है। जिन भी छात्रों को नहीं पता है उसके लिए मैंने प्रॉपर एक वीडियो बना दिया है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं, तो वहां जाके आप फुल वॉच कर सकते हैं। वहां से आपको प्रॉपर आइडिया मिल जाएगा कैसे आप लोग अपना स्टेटस देख पाएंगे और कैसे आप लोग जो है आपका स्टेटस जो है सही हो जाएगा। ठीक है, तो फ्रेंड ये तो बात रही सत्यापित नहीं वाले छात्रों के लिए। अब फ्रेंड यहाँ पे हम बात करने वाले हैं कि किन छात्रों का फॉर्म जो है समाज कल्याण विभाग की तरफ से रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं अटेंडेंस परसेंटेज जो है यहाँ पे 66% जो है कॉलेज की तरफ से फिल किया गया है। अब जिन भी छात्रों का जो अटेंडेंस परसेंटेज है यहाँ पे 75% से कम रहेगा, उन सभी छात्रों का फॉर्म जो है समाज कल्याण विभाग की तरफ से रिजेक्ट कर दिया जाएगा। बहुत सारे छात्र हैं जो टेलीग्राम इंस्टाग्राम पे कमेंट कर रहे थे और यहाँ पे वीडियो में भी कमेंट कर रहे थे कि सर हमारा जो अटेंडेंस है जो कॉलेज वालों ने है यहाँ पे सेवेंटी परसेंट दिया है। बहुत सारे छात्र कहते हैं सर हमारा जो अटेंडेंस है यहाँ पे 74 दिया है, हमारा फॉर्म जो है कैसे सही होगा, हमारा जो अटेंडेंस है कैसे इसको इंक्रीज कराएंगे, कैसे इसको हम मतलब बढ़वा सकते हैं। तो मैं आप लोगों से यही कहूंगा, देखिए अभी आपको जो है वेट करना है। कब तक वेट करना है? जिन भी छात्रों का अटेंडेंस परसेंटेज 75% का परसेंटेज से कम है उन सभी छात्रों को 12 फरवरी का वेट करना है। 12 फरवरी को आप जो है अपना अटेंडेंस परसेंटेज इंक्रीज करवा सकते हैं। देखिए आपने फाइनल सबमिट कर दिया, कॉलेज ने आपके फॉर्म को फॉरवर्ड कर दिया, अब ना तो कॉलेज के पास ऑप्शन बचता है वहां पे एडिट करने का, ना तो आपके पास ऑप्शन बचता है एडिट करने का। ओके, अब एक ही आपके पास मौका मिलेगा कब, जब करेक्शन पोर्टल ओपन होगा। तो जितने भी छात्रों का अटेंडेंस परसेंटेज 75% से कम है उन सभी छात्रों से मैं कहूंगा कि आप लोग जो है 12 फरवरी का वेट कीजिए। 12 फरवरी से करेक्शन पोर्टल ओपन हो जाएगा सभी छात्रों का, चाहे फ्रेश होंगे चाहे रिन्यू होंगे। उस समय आपको कुछ नहीं करना है, बस आपको जो है अपना कैप्चा फिल करके फाइनल सबमिट करके कॉलेज में जमा करना है। कॉलेज में जमा करते समय अपने टीचर से जो स्कॉलरशिप डिपार्टमेंट है वहां पे उनसे यही कहना है कि हमारा जो अटेंडेंस परसेंटेज है ये 75% से ऊपर कीजिएगा, इस वजह से मैं अपने फॉर्म को जो है करेक्शन किया हूं, क्योंकि मेरा जो है अटेंडेंस परसेंटेज 75% से कम था। ओके, तो जब ये कह के आप जो है अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट करेंगे और वहां पे कॉलेज में जमा कराएंगे, तो जब उस कंडीशन में कॉलेज वाले आपका फिर से दोबारा ये जो विवरण है, गत वर्ष का प्राप्तांक है, ये भरेंगे, अटेंडेंस परसेंटेज भरेंगे, उसके बाद दोबारा जो है कॉलेज वाले आपके फॉर्म को फॉरवर्ड करेंगे, तो उस कंडीशन में आपका फॉर्म जो है सही हो जाएगा और आपके फॉर्म को जो है रिजेक्ट नहीं किया जाएगा। तो ये तो पहले छात्र की बात रही जिनका जो अटेंडेंस परसेंटेज है 75% से कम रहने वाला है। अगर फ्रेंड हम यहाँ पे सेकंड, सेकंड टाइप के स्टूडेंट की बात करें जिनका फॉर्म जो है समाज कल्याण विभाग के द्वारा रिजेक्ट हो सकता है, जिन छात्रों ने रिजल्ट एट not declare करके फॉर्म अपना फाइनल सबमिट किया है और कॉलेज से फॉर्म फॉरवर्ड कराया है, अगर करेक्शन पोर्टल ओपन होने तक उनका फाइनल रिजल्ट नहीं आया तो उस कंडीशन में भी उनका फॉर्म जो है समाज कल्याण विभाग के द्वारा रिजेक्ट कर दिया जाएगा। ओके, देखिए आपका जो करेक्शन पोर्टल है बारह फरवरी से स्टार्ट होगा, तो बारह फरवरी तक आपका जो फाइनल रिजल्ट है डिक्लेयर हो जाना चाहिए। जब आपका फाइनल रिजल्ट आ जाएगा तो करेक्शन जब पोर्टल ओपन होगा तो आप जो है अपना मैक्सिमम मार्क फिल कीजिएगा और आपने कितने नंबर पाए थे इसको फिल कीजिएगा, आपका रिजल्ट क्या है वहां पे पास सेलेक्ट कीजिएगा और आप जो है अपना फॉर्म भर के फाइनल सबमिट करके हार्ड कॉपी कॉलेज में जमा करा के उसको फॉरवर्ड करा लीजिएगा। तो ये तो रही सेकेंड टाइप के स्टूडेंट की जिनका रिजल्ट अभी डिक्लेयर नहीं हुआ था और उन्होंने अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट करके हार्ड कॉपी कॉलेज में जमा करा दिया था। तो फ्रेंड अब यहाँ पे हम बात करने वाले हैं थर्ड और लास्ट टाइप के स्टूडेंट के लिए। यहाँ पे सभी छात्रों के एक चीज का मिलान करना है। देखिए ये जो फॉर्म भरा गया है, ये सब जो डिटेल फिल किए गए हैं ये कॉलेज की तरफ से फिल किए गए हैं। ओके, जैसे कि यहाँ पे मैक्सिमम मार्क यानी कि आपका जो है पूर्णांक कितने नंबर का था, आपने कितने प्राप्तांक पाए थे, ये दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंस है। और आपका जो रिजल्ट है क्या था, पास था, फेल था या फिर रिजल्ट एट not declare था, क्या था, ये तीन चीज का मिलान सभी कैंडिडेट को करना है। चाहे आपका फॉर्म आपको लग रहा होगा सही है या फिर आपको लग रहा होगा गलत है, ये तीन चीज का मिलान आपको करना है। किससे आपका मिलान करना है, जो आप लोग अपना फॉर्म फिल किए होंगे, जो आप लोगों ने अपना फाइनल सबमिट निकाला होगा, ठीक है ना। फाइनल सबमिट में मिलान कीजिएगा कि आपने जो मार्क ओबीडिएंट भरा है क्या सेम टू सेम वही कॉलेज वालों ने फिल किया है, जो आपका मैक्सिमम मार्क है जो आपने फिल किया है क्या वही कॉलेज वालों ने आपका फिल किया है। क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने कमेंट किया था कि सर हमारा जो मैक्सिमम मार्क है यहाँ पे 900 नंबर का था, बट कॉलेज वाले ने यहाँ पे 500 ही यहाँ पे मतलब एंटर किया है। बहुत सारे छात्र ऐसे थे जिन्होंने कहा है कि सर हमारा जो मार्क ओबीडिएंट था, जो हमारा प्राप्तांक था, हमने पाया था यहाँ पे सेवन सिक्स फाइव पाया था, बट कॉलेज ने गलती से यहाँ पे सिक्स फाइव सेवन कर दिया है, क्या इस कंडीशन में हमारा फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा? देखिए अगर जो कॉलेज ने आपका विवरण भरा है और जो आप लोगों ने अपना फॉर्म फिल किया है, अगर दोनों में मिसमैच पाया जाता है तो उस कंडीशन में आपके फॉर्म को जो है रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो जितने भी छात्र हैं इसका मिलान जरूर करें कि आपने जो फॉर्म फिल किया है और जो कॉलेज ने आपके फॉर्म को फिल किया है और जो फॉरवर्ड किया है सेम टू सेम मैच खाना चाहिए।
डिफरेंट रहा तो उस कंडीशन में भी आपका फॉर्म जो है रिजेक्ट कर दिया जाएगा। अब जिन भी छात्रों का यहाँ पे डिफरेंट शो हो रहा है उनके लिए भी वही डेट है, 12 फरवरी 2024 को करेक्शन पोर्टल ओपन होगा। आप जो है अगर कुछ गलती आपने फिल किया है तो आप उसको करेक्शन करेंगे। अगर बाय the way college ने आपके फॉर्म को गलत फिल किया है तो वहां पे उनसे एक बार डिस्कस करेंगे, सर जो आपने फॉर्म फिल किया है गलत क्यों फिल किया है। जब करेक्शन पोर्टल ओपन होगा हम उसको जो है अपडेट करेंगे, चेंज करेंगे और आप हमारे फॉर्म को फॉरवर्ड कीजिएगा। तो वहां पे आपको जो है कॉलेज के टीचर जो आपका स्कॉलरशिप डिपार्टमेंट है आपको पूरा विवरण जो है बता पाएगा। आप लोग इस भ्रम में मत रहिए कि यहाँ पे लिखा हुआ है 7.42 और कॉलेज ने गलती से यहाँ पे मान के चले कि eight point, eight point four two दे दिया है, तो आप लोग बड़ा खुश होंगे कि हमारा तो परसेंटेज बढ़ गया, पहले यहाँ पे 74% था, अब यहाँ पे हमको जो है 84% मिल गया, वाह अब हमको जो है स्कॉलरशिप मिलेगा। देखिए इस आप भ्रम में मत रहिएगा, अगर थोड़ा सा भी मिसमैच हुआ तो आपके फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया जाएगा। जो आप एक्यूरेट और सही नंबर पाए होंगे वही फिल कीजिएगा और वही जो है कॉलेज से भी फिल करवाइएगा। ओके, बाकी फ्रेंड जब यहाँ पे करेक्शन पोर्टल ओपन होगा वहां पे आपको हम बता देंगे, आपको इस चैनल के माध्यम से सारी जानकारी मिल जाएगी और आपको यहाँ पे करेक्शन करना भी आपको बता देंगे। तो जितने भी छात्र जिनका फॉर्म गलत हो गया है, जो करेक्शन का वेट कर रहे हैं, तो उनका जो करेक्शन है 12 फरवरी से स्टार्ट हो जाएगा और 15 फरवरी 2024 तक सभी छात्र अपने फॉर्म में करेक्शन कर पाएंगे। ओके, बाकी फ्रेंड यहाँ पे मैंने सभी छात्रों का डाउट क्लियर कर दिया है। आपको वीडियो हेल्पफुल लगी होगी, वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा, नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and keep watching.